देश का पहला स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत INS विक्रांत किस तरह से नौसेना की मारक क्षमता को बढ़ाएगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ INS विक्रांत के पहले कमांडिंग ऑफिसर कोमोडोर विद्याधर हरके साहब हैं। आपसे जानना चाहूंगा, अगर इसकी मारक क्षमता की बात करें, इसमें चाहे लड़ाकू विमान मिग 29 हो, इसके तमाम हथियार हों, किस तरह से आ, आ, क्या मायने होंगे, नौसेना की ताकत किस दिशा में आगे बढ़ेगी?
आ, पहले तो आपका इस फ्लाइट डेक पे स्वागत है। आप जैसे देख सकते हैं इसका एक्सपेंस यही आपको दिखाएगा कि क्या क्षमता ये लाता है। जैसे आपने भी कहा कि मिग 29 इससे ऑपरेट करेंगे, कामोव 31 ऑपरेट करेंगे। जो हमारे लेटेस्ट इंडक्शन है हेलीकॉप्टर का, जो एंटी सबमरीन वॉरफेयर का हमें एक बहुत ही it will be a short and arm, वो भी ऑपरेट करेंगे। So with Vikrant coming into the folds of Indian Navy, एक ऐसी क्षमता हमारे पास आएगी। क्यों? क्योंकि ये इंडिजिनस है, इसका सस्टेनेंस, इसका मेंटेनेंस, इसका रख रखाव, और हमें पता है कि ये कैसे हमने डिज़ाइन किया है, तो इससे इससे हमें एक ऐसी क्षमता मिलेगी कि हम इसको बेझिझक काफ़ी हद तक without any apprehensions will be able to exploit it to a full capability.
अब तक हम अब क्योंकि कमीशन हो रहा है, मेक इन इंडिया की बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है प्रधानमंत्री, तो अगर हम मिग 29 की बात करें, कामोव हेलीकॉप्टर की बात करें, आने वाले दिनों में आ, दूसरे हेलीकॉप्टर भी इस पर आएंगे, उनको उनके उनके ट्रायल की हम बात करें, कितना अभी तक चीजें हुई हैं?
अगर आप फॉलो कर रहे हैं, जैसे हम लास्ट अगस्त में पहली बार सेल किए थे, उसी समय हमने 22 बार टच डाउन किया था, हेलीकॉप्टर लैंडिंग की थी। सो एक ये मेरे जानकारी के अनुसार एक रिकॉर्ड है। तो हमने फ्लाइट ट्रायल्स तो ऑलरेडी शुरू कर दिए हैं, फ्लाइट इंटीग्रेशन शुरू हो गया है, पर देखिए सारा का सारा क्षमता जो आएगा वो धीरे धीरे हम प्रूव करते जाएंगे। अभी तो लैंडिंग हुआ है, उसके बाद हम इसको इसके साथ सेल करेंगे, इसको ऑपरेट करेंगे, इसका हैंगर में ले जाके इसकी मरम्मत करके ऊपर लाके। सो एक ऐसा माहौल और पूरी कॉम्बैट कैपेबिलिटी अचीव करना एक हमारा कमीशनिंग के बाद ध्येय होगा। So flight has already started operating from this deck. It's just that complete spectrum of operations we have to achieve.
मौजूदा जो हालात हैं हमारे आसपास के, उस दौर में देखें और करीब तेरह साल का वक्त लगा है INS विक्रांत को बनने में। हम अपने पड़ोसियों को देखें, खासतौर से चीन को की चुनौती हम लगातार देखते हैं दोनों सरहद पर, उसके मुकाबले में और जिस तरह के आधुनिक हथियार सिस्टम इसमें लगे हुए हैं, कहाँ हम पाते हैं अपने मुकाबले दूसरे देशों के मुकाबले में इस INS विक्रांत को?
देखिए, किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर को अगर हम उसकी कैपेबिलिटीज़ जांचें तो बेसिकली उसका प्रोपल्शन क्या है, उसके सेंसर्स क्या हैं, उसकी एयरक्राफ्ट लॉन्च कैपेसिटी क्या है, किस तरह से लॉन्च किया जा सकता है। जैसे ये स्की जंप वाला है कैरियर। सो अगर आप देखें कि इस टनेज का, इस कैपेबिलिटी का, जैसे प्रोपल्शन हो गया, स्की जंप हो गया, इस बनावट के कैरियर में एक सर्व एक बहुत ही बढ़िया कैरियर है। क्यों? क्योंकि इसकी डिज़ाइन हमने की है और इसकी कंस्ट्रक्शन यहाँ पे हुई है। बीइंग इंडिजिनस इसका सस्टेनेंस बहुत ही आसानी से हो पाएगा।
तो जो कमांडिंग ऑफिसर हैं पहले सीओ के तौर पर कोमोडोर विद्याधर हरके, उन्होंने बताया कि एक बड़ा मौका है भारतीय नौसेना की जो मारक क्षमता इस INS विक्रांत के तौर पर बढ़ेगी, क्योंकि ये पूरी तो तरह से मेक इन इंडिया है, स्वदेशी है और इसकी मारक क्षमता आने वाले दिनों में समुद्री सरहद पर साबित होगी। कैमरामैन सत्य के साथ मंजीत नेगी, INS Vikrant, कोची, आज तक।